Hello my dear students, this is Vivekanand from Alpha Plus. बेटा आज हम IIT JAM MATHEMATICS में क्या-क्या पोर्शन आता है, कौन-कौन से टॉपिक्स आते हैं, कितने मार्क्स के लिए आता है, क्या वेटेज है, कौन-कौन सी बुक्स होनी चाहिए उनके लिए, और स्टूडेंट लाइफ में अगर बच्चा इनकी तैयारी कर रहा है तो किसमें कितना लगभग समय लगता है या कितना समय बच्चे को देना चाहिए। तो ये वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाला है। आप तैयारी शुरू करें उसके पहले अगर ये वीडियो आपने देखा है तो आप में समझ बढ़ेगी कि किस टॉपिक को कैसे कवर करना है, किस टॉपिक पे कितना समय देना है। आइए ज़रा बात करें IIT JAM MATHEMATICS। देखिए these are the topics. पहला real analysis, then linear algebra, then group theory, then integral calculus, then differential equations. बेटा एक सबसे पहले सबसे बड़ी बात ध्यान से सुनिए, आजकल मार्केट में प्रीवियस ईयर के सैम्पल पेपर्स अवेलेबल हैं, यूट्यूब पे वीडियोस भी चल रहे हैं, सब कुछ चल रहा है, तो हर बच्चे के एक्सेस में है, सैम्पल पेपर जाके देख सकता है और पीवाईक्यू से इतना वो रियल एनालिसिस देख सकता है, या मतलब सारे टॉपिक्स में एनालाइज करके देख सकता है कि कौन कितने मार्क्स का आता है। मैं मोटा मोटा बता देता हूँ बेटा, पिछले चार पाँच छः साल के एग्जाम्स अगर आप देखें तो रियल एनालिसिस का वेटेज सबसे ज़्यादा होता है बेटा। ये सत्रह से, हाँ जी, रियल एनालिसिस ये लगा लीजिए कि सत्रह से लेकर के तेईस क्वेश्चंस रियल एनालिसिस से आएंगे। वेटेज समझ रहे हैं, अगर इधर भी ना जाएं उधर भी ना जाएं, दोनों तरफ के लिए रखें तो सिक्सटी में से ट्वेंटी क्वेश्चन समझ लीजिए, बीस क्वेश्चन के आसपास समझ लीजिए, यानी one by third of the whole paper. अच्छा जी, उसके बाद आता है लीनियर अलजेब्रा। बेटा लीनियर अलजेब्रा में फाइव से लेकर के nine questions, then group theory five to eight questions, then integral calculus nine to twelve questions, then differential equations five to seven questions. अच्छा, अब बच्चे इसको टोटल करेंगे, एग्जैक्टली सिक्सटी नहीं बैठेगा तो आप फिर बाकी बातें भी कह सकते हैं कि सर सिक्सटी नहीं हुआ। देखो बेटा, ये आपको रेंज दिया गया है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। अब जैसे यहाँ ट्वेंटी हो गया, यहाँ एट हो गया, यहाँ सेवन समझ लीजिए, यहाँ टेन समझ लीजिए, मोटा मोटा ये दिस इज द आइडिया। अब आप इसमें देखिए, एक बार ये चीज़ आपको क्लियर हो गई तो बच्चे के दिमाग में ये पिक्चर क्लियर हो गया कि भाई एक रियल एनालिसिस और एक इंटीग्रल कैलकुलस, ये दोनों तो पूरे क्वेश्चन पेपर की रीड हैं, पूरे क्वेश्चन पेपर का बेस हैं। अगर इन दोनों पे कमांड नहीं किया तो भैया कुछ नहीं हो सकता। <clears throat> अच्छा, अब मैं इसके पहले कि आगे बढ़ूं, एक छोटे छोटा सा एग्जांपल देते हैं। बेटा हम पिछले उन्नीस बरस से पढ़ा रहे हैं तो हमने बहुत नोटिस किया है बच्चे क्या करते हैं, एक तो ये इंटीग्रल कैलकुलस है बेटा, एक ये डिफरेंशियल इक्वेशंस है, और बाकी चीज़ें थोड़ा अलग तरह की चीज़ें हो गई। ये वाली चीज़ें बच्चों को थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं, ट्वेल्थ क्लास से जो जिस तरह का मैथमेटिक्स वो पढ़ के आए हैं तो इस तरह की चीज़ें उनको ज़्यादा खींचती हैं, तो इस पर तो वो कमांड कर लेते हैं। अब इस पर कमांड करके उनका पेपर किसी तरह क्वालिफाई हो जाता है, आईआईटी में सिलेक्शन भी हो जाता है। अब वहाँ जाके परेशान होते हैं, रीज़न भाई पूरी दुनिया तो इनके पीछे जा रही है, ये, ये जिसको रियल एनालिसिस क्लियर है उसका तो काम हो जाएगा। अब जिसको रियल एनालिसिस क्लियर नहीं है वो क्लियर होगा कैसे? प्यार तो किया नहीं कभी, प्यार तो इनसे किया आपने।
ठीक है, इन्होंने आपको वहाँ तक तो पहुँचा दिया, लेकिन वहाँ जाके आपके सिर में दर्द हो जाएगा, क्योंकि वहाँ सब कुछ रियल एनालिसिस से चिपका हुआ लगेगा आप लोगों को। तो बेटा इसी समय, मतलब जब आप तैयारी कर रहे हो IIT JAM की, आपको सबसे ज़्यादा समय रियल एनालिसिस को देना है। ये keep in, keep in your mind, उससे आपकी समझ बहुत बेहतर हो जाएगी, बहुत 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 बेहतर बेहतर। अगर रियल एनालिसिस अच्छे से समझ लिया आपने तो linear, groups, integral calculus, differential equation, बेटा सब खिल उठेगा। सही कह रहा हूँ मैं। बच्चे क्या करते हैं, वो उसको छोड़ के सब पढ़ते हैं। अरे भाई सबसे पहले सबसे ज़्यादा समय इस पे दीजिए, इसकी वजह से समझ बढ़ने की वजह से सब क्लियर होता जाएगा। हाँ जी, इतनी बड़ी बात कह रहा हूँ। अच्छा, सबसे ज़्यादा वेटेज रियल का है, उसके बाद इंटीग्रल का है। तो बेटा let me throw some more light on real analysis all of you. मैं बुक्स के बारे में बात करूंगा, ध्यान से सुनिएगा। रियल एनालिसिस सिर्फ किताब के बारे में बात हो रही है, उसके अंदर क्या है वो नहीं। रियल एनालिसिस बेटा पहला बुक जो मैं रिकमेंड करता हूँ बच्चों को वो है बार्टल एंड शर्बट, एडिशन लेटेस्ट ले लीजिएगा। सेकंड है आपका एस के मापा, थर्ड है आपका सिंगल एंड सिंगल, एंड इसके बाद, हाँ जी सही सुना आपने, इसके बाद, इसके बाद एक किताब है, उसका नाम है real analysis for entrance exams by Vivekanand. देखो बेटा ये बुक मैंने लिखी है। अब ज़रा मैं let me throw some more light on it, ये क्या क्या चीज़ें हैं ध्यान से सुनिएगा आप सब लोग, बहुत बेनिफिशियल होने वाले हैं आपके लिए। बार्टल एंड शर्बट काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में भी रिकमेंडेड है, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी हो गई और बाकी यूनिवर्सिटीज़ भी। तो ये आपके सामने है। अगर आप, कई बार क्या होता है ना, जो चीज़ आंखों के सामने होती है हम कहते हैं इसको पसंद करो पसंद करो, तो वो नहीं हो पाता, नहीं हो पाता। बेटा अगर आपको बार्टल एंड शर्बट नहीं पसंद है तो एस के मापा ले लीजिए। बेनिफिट बताते हैं आपको। एस के मापा में बार्टल एंड शर्बट के अनसॉल्व क्वेश्चन सॉल्व हैं, काफ़ी सारे, पूरा नहीं, काफ़ी सारे सॉल्व हैं। और ये इंडियन ऑथर है तो थोड़ा आपसी समझ भी बढ़ेगी आपकी, अच्छे से लिखी गई है, लैंग्वेज भी आपको समझ में आ जाएगी। ये बाहर की किताब हो गई तो ठीक है, बाहर आने दो उसको, कोई बात नहीं, एस के मापा ले लीजिए। और ये single and single husband wife हैं, बहुत पुराने राइटर हैं, इन्होंने तो अलजेब्रा एनालिसिस सब में किताबें लिखी हैं, बहुत प्यारी किताब है, इनकी लैंग्वेज भी बहुत अच्छी है। तो एग्जामिनेशन पर्पज से सबसे ऊपर रखूंगा मैं एस के मापा आप लोगों के लिए, फिर single and single, <clears throat> Bartle and Sherbert लीजिए नहीं लीजिए। अच्छा, एक और बुक आपने सब सबने सुना होगा बाकी टीचर्स से, सविता अरोड़ा करके जो बुक उसको कहते हैं। देखो बेटा वो आउटडेटेड हो गई है, प्लीज़ इसको डिसरिस्पेक्ट ना समझिए, जो भी किताब लिखते हैं रिस्पेक्ट मतलब अपना पूरा सब कुछ लगाते हैं, बट मेरे हिसाब से जो अब जो एग्जाम्स आ रहे हैं, मतलब 2012 के बाद जो एग्जाम का पैटर्न है, खाली IIT JAM नहीं बाकी भी, तो वो थोड़ा बुक आउटडेटेड हो गई है। आपको एग्जामिनेशन पर्पज से पढ़ना है तो ये बुक्स हैं, और अगर ट्रेडिशनल सीखना है आपको कि रियल एनालिसिस क्या होता है, कॉलेज के एग्ज़ाम कैसे थे, तो वो वाली किताब ठीक रहेगी आपके लिए, बट अभी इन एग्ज़ाम्स के लिए नहीं, बिल्कुल भी मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, आपका काम इनसे होगा। अच्छा, ये जो ब्लू में लिखा है ये क्या चीज़ है? Real analysis for entrance exam by Vivekanand. बेटा ये मेरी बुक है, किसी भी बच्चे को, किसी भी बच्चे को ये नहीं बोला जा रहा है कि ये सारी किताबें छोड़ के इसको पढ़ो। ये जो ब्लू में किताब लिखी गई है ये बेटा ये उन्हीं बच्चों को पढ़नी चाहिए जिनको रियल एनालिसिस पहले से क्लियर है और जिनको अपने अंदर फायर चाहिए। डायलॉग हो गया एक तरह से, बट ये सच है। अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करने के लिए अपने अंदर फायर चाहिए तो पहले लेवल्स पे तैयारी होती है ना, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री, पहले एक दो तीन लेवल पे और उसके बाद प्रॉपल करिए रॉकेट की तरह। तो जिसको रॉकेट की तरह प्रॉपल करना है उसके लिए ये बुक है। This book is not for beginners, beginners को तो समझ में भी नहीं आएगा। और इस बुक में क्या है, थोड़ा सा मैं इस बुक में छह से सात अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम्स के क्वेश्चंस डिस्क्रिप्टिव सॉल्यूशन के साथ सॉल्व हैं। कमाल की बात है, आपको ये पढ़ के ऐसा लगेगा कि क्लासरूम में बैठे हुए हैं, जैसे IIT JAM maths, IIT JAM stats, NBHM, TIFR, NET, GATE, समझ रहे हैं? फिर भी मैं कहूँगा इतना सब कुछ है इसमें, फिर भी मैं कहूँगा कि बिगनर के लिए बुक नहीं है ये बुक, उन लोगों के लिए है जिन्होंने बहुत सारी तैयारी कर रखी है और अब उनको एंट्रेंस एग्जाम से जस्ट पहले दो तीन चार पाँच महीने पहले फायर चाहिए, उनको अपनी तैयारी बहुत अच्छे से ऊपर उठानी, तो ये बुक उस पर्पस उस पर्पस से लिखी गई है उन्हीं के लिए। समझ में आ गया? तो ये सारी किताबें, इनके अलावा कोई और किताब पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर कोई और बुक है आपके पास पढ़ लीजिए, लेकिन ये ये सब ज़रूर पढ़ लीजिएगा। एस के मापा बहुत अच्छी किताब है भाई। अच्छा, ये वाले बुक इन सब बुक्स के आगे भैया कुछ नहीं है, मैं कोई इतना बड़ा ज्ञानी नहीं हूँ, ये बड़े बड़े लोग हैं, बरसों से किताबें लिख रहे हैं, ये फिर भी फिर भी आपको बहुत काम आएगी ये वाले बुक। चलिए ये तो हो गया। तो रियल एनालिसिस के लिए मैंने बता दिया, सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इसमें से आने हैं, तो बेटा सबसे ज़्यादा समय भी यही लेगा। और जिस बच्चे को लाइफ में सफल होना है उसको किसी ना किसी किताब को अपना साथी बनाना ही पड़ेगा। बच्चे कहते हैं सर किताबें पढ़ना हमें अच्छा नहीं लगता। बेटा अगर आप IIT JAM एग्जाम <clears throat> देने जा रहे हैं या कोई और एमएससी एंट्रेंस के एग्जाम देने जा रहे हैं, दैट सिंपली मीन्स आप मॉडर्न मैथमेटिक्स की तरफ जा चुके हो, जाओगे नहीं जा चुके हो, तो ये रिसर्च बेस्ड हो गया है आपका काम। मैथमेटिशियन तो होता ही रिसर्चर है, नेचुरली होता है, पता नहीं लगता उसको, बाद में पता लगता है। तो आपको एक किताब को अपना अपना साथी बनाना ही पड़ेगा, ध्यान रखिएगा इसका, <clears throat> जो भी बुक आप चाहें। नेक्स्ट, इसके बाद नंबर टू पे है आपका लीनियर अलजेब्रा, <clears throat> नंबर थ्री पे ग्रुप थ्योरी। तो let me discuss linear algebra with you you people. देखो बेटा, <clears throat> लीनियर अलजेब्रा। अब इसके लिए बुक नंबर वन, हाँ सुनते रहिए सुनते रहिए, कोई बात नहीं। Book number two, book number three, ये देखिए तीन बुक्स हैं। आ, इसके अलावा और नंबर फाइव अगर आप मेरी बुक के लिए वेट कर रहे हो तो उसके लिए वेट करना पड़ेगा, अभी नहीं है, अभी मार्केट में नहीं आई है, काम चल रहा है उस पर। तो पहले देखिए Friedberg, Friedberg, Hoffmann and Kunz, David Seeley, Schaum series. देखो बेटा इसमें से शॉम सीरीज आराम से अवेलेबल है, मिल जाएगी। आ, इसमें लीनियर अलजेब्रा में इसको तीन भागों में, बल्कि दो, दो पार्ट्स में सब डिवाइड करना सही रहेगा। एक तो मैट्रिक्स और दूसरा वेक्टर स्पेस वाला जो पोर्शन है। हाँ जी, ये, ये दिस वन, दिस वन, ये दोनों किताबें वेक्टर स्पेस के लिए। सही सुना आपने बेटा, वेक्टर स्पेस के लिए। ये बुक मैट्रिक्स के लिए, ये बोथ। अगेन देखिए भाई, <clears throat> देयर इज नथिंग एब्सोल्यूट। अब बच्चा सोचेगा मैं ये बुक पढ़ लूँ मेरा सारा काम हो जाएगा, ऐसा नहीं होता बेटा, रिसर्च बेस्ड है ये पढ़ाई। तो ये इसमें वेक्टर स्पेस अच्छा दिया हुआ है, इसमें मैट्रिक्स का क्या ट्रिमेंडस तरीके से यूज़ किया हुआ है पूछिए मत, पूरा का पूरा बुक एक्लन फॉर्म से इसने निकाल दिया, मैट्रिक्स भी हो रहा है उसमें, वेक्टर स्पेस भी पूरा ज़बरदस्त तरीके से, लेकिन ये मैट्रिक्स बेस्ड ही है सब कुछ इसमें। फोर्थ वाला शॉम सीरीज, इसमें मैट्रिक्स भी मिलेगा, इसमें वेक्टर स्पेस भी मिलेगा। तो जो भी आपको बुक लेनी है ले सकते हैं, बट ये दिमाग में रखिएगा कि आपको बुक को साथ ही बनाना पड़ेगा। कल को इंटरव्यू, हाँ सर इंटरव्यू तो होता ही नहीं एंट्रेंस एग्जाम में, ये IIT JAM में बेटा वो इंटरव्यू ले भी लेंगे और आपको पता भी नहीं लगेगा। सही सुना आपने, वो इंटरव्यू ले भी लेंगे और तुम्हें पता भी नहीं लगेगा, इंटरव्यू होता है। तो these are the books. <clears throat> Next group theory पे आते हैं, बड़ा प्यारा पेपर है भाई ग्रुप थ्योरी। नंबर थ्री, हाँ जी, इसके लिए फर्स्ट बुक है Galian, famous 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 book. Number two Khanna and Bhamri. Number three Singhal and Singhal. Number four my book. Again देखिए, सबसे पहले गैलियन, भाई इसमें जैसे बच्चे कहते हैं थ्योरी एंड न्यूमेरिकल बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया हुआ है, लेकिन अगर आप गैलियन पढ़ना शुरू करेंगे तो मेरा पर्सनल परसेप्शन है, मेरी पर्सनल सलाह है आप लोगों के लिए कि बेटा इसमें पहले चैप्टर से शुरू मत करना। पहला चैप्टर पढ़ेंगे तो थोड़ा दिमाग गड़बड़ा जाएगा आपका। प्लीज़, मेरा पर्सनल है, इसको डिसरिस्पेक्ट ना समझे, बहुत बेहतरीन किताब है। सेकंड चैप्टर ग्रुप थ्योरी से शुरू करिए, पहला चैप्टर बाद में जब दो तीन चार चैप्टर समझ लो ना उसके, तब पहला चैप्टर पे आना, तो फिर आपका आ जाएगा काम। खन्ना एंड भामरी दिल्ली यूनिवर्सिटी में दोनों लेक्चरर थे और अब तो रिटायर हो गए हैं। ये भी बहुत अच्छी किताब है। देखिए इसका इम्पोर्टेंस आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि ये मतलब पिछले ये लगा लीजिए 2010 से पहले, 2010 से पहले लगभग 15 साल के करीब दिल्ली यूनिवर्सिटी की कोर्स बुक रही है। बहुत अच्छी किताब है ये। ग्रेजुएट मतलब जो ग्रेजुएशन कर रहे थे बच्चे उनके लिए भी काम की थी, और जो पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे थे उसका भी काफ़ी सारा पोर्शन दिया हुआ था। मतलब इसमें दोनों मिक्स करके दिया हुआ है। आप आप मत घबराइए, आपके लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए काम आएगी। गैलियन में अगेन बहुत अच्छा फायर है। खन्ना एंड भामरी, भामरी में दोनों चीज़ें प्रेजेंट की हुई हैं अच्छे से, वो ट्रेडिशनली भी बताया है, न्यूमेरिकली भी बताया है, दो, दोनों चीज़ें बता दी हैं। Singhal and Singhal again husband wife का कॉम्बिनेशन है, गजब कॉम्बिनेशन है, गजब लैंग्वेज है, आपको समझ में आ जाएगा, कोई भी किताब ले सकते हैं। और फोर्थ वाला अगेन सबसे बढ़ के फायर, मैं तो यही कहूँगा बेटा कि किसी भी बिगिनर को ये वाली बुक नहीं लेनी चाहिए। ये वाली बुक वही बच्चा ले जिसको ग्रुप थ्योरी का प्रायर नॉलेज है और उसको रॉकेट की तरह अपनी लाइफ को प्रोपेल करना है और एंट्रेंस एग्जाम में छा जाना है। यस, समझ, सही समझे आप। इसमें अगेन IIT JAM mathematics के क्वेश्चंस हैं, नेट के, गेट के, N B H M, T I F R, Delhi university के कुछ क्वेश्चन, सी एम आई के, और मैंने स्पेशली कुछ क्वेश्चन यू पी एस सी के भी डाले हैं इसमें, group theory for entrance exams. Again सारे सॉल्व हैं। सॉल्व का मतलब ये नहीं कि जैसे दुनिया बेचती है कि, अ, क्वेश्चन लिख दिए, ऑप्शन लिख दिए और पीछे आंसर की दे दी और कह रहे हैं सॉल्व है। ये solution, this solution is a mockery of mathematics. समझ में आया? इस तरह के सॉल्यूशन देना तो बेवकूफ़ी है बच्चे के साथ, बच्चे के साथ अन्याय करना है। बेटा यहाँ पूरा क्वेश्चन आपको सॉल्व करके दिखाया गया है, जैसे जस्ट क्लास में बैठते हैं। अगर आप पढ़ेंगे आपको ऐसा लगेगा क्लास में बैठे हुए हैं।
देख लो, पढ़ लो, अपना पता लगेगा आपको। लेकिन बिगनर्स के लिए नहीं है जिनको थोड़ा सा ग्रुप थ्योरी आता है पहले से वो उनके लिए ठीक रहेगा। हाँ अभी टाइम है तो आपने इस बुक के बारे में कुछ अच्छा सुन लिया हो, आप शुरू से पढ़ भी सकते हैं, फिर भी, फिर भी थोड़ा प्रायर नॉलेज ले ले तो अच्छा है। चलिए नेक्स्ट, इंटीग्रल कैलकुलस। देखिए बहुत सारी किताबें मार्केट में इंटीग्रल कैलकुलस की, लेकिन ऐसा काम कर दे जिससे आपका एंट्रेंस एग्जाम थोड़ा क्रैक हो जाए, तो बेटा इसके लिए मैं यहीं लिख देता हूँ। Okay, let me use separate sheet. Integral calculus, yes, एक ही किताब ले लो आप, ये है आपका शॉम सीरीज। हाँ जी, अभी ये दिस इज इंटीग्रल कैलकुलस के लिए थोड़ा बहुत वेक्टर कैलकुलस भी हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, एडिशन ही तो आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो बस this, this book is sufficient. बाकी आप जहाँ से भी तैयारी करेंगे क्वेश्चंस वगैरह तो वहाँ से मिलते रहते हैं, ठीक है। चलिए, और लास्टली ये जो है आपका लास्ट वाला ओडी डिफरेंशियल इक्वेशन, पीडी नहीं है इसमें, IIT JAM में पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं पढ़ना है, तो वो भी मैं यहीं लिख देता हूँ बेटा। ओडी के लिए राय सिंघानिया ले लीजिए, जो भी आपकी एंट्रेंस एग्जाम मतलब जो भी आपके कॉलेज की बुक है वो भी चल जाएगी, उसमें तो कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है। एक स्नैडन करके बुक है, लेकिन उसमें डिफरेंशियल इक्वेशन का ज़्यादा, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का जोर थोड़ा ज़्यादा है, और अच्छे, और अच्छे लेवल के लिए Sneddon, Sneddon, yes, and so many things, books तो बहुत सारी हैं, लेकिन अभी इत, इतना ही लीजिए आप। अब सुनो बेटा, वेटेज के हिसाब से रियल एनालिसिस सबसे ऊपर है, देन इंटीग्रल कैलकुलस है, देन लीनियर अलजेब्रा है, देन ग्रुप थ्योरी है, देन डिफरेंशियल इक्वेशन है वेटेज के हिसाब से। और कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस इन सब का मिक्स करके भी दे देते हैं, जैसे चार ऑप्शंस में से दो में लीनियर अलजेब्रा है, दो में रियल एनालिसिस है, फंक्शन उठा के वेक्टर स्पेस में डाल दिया, समझ रहे हैं, या इसमें वेक्टर स्पेस करके पूछ लिया, मतलब मिक्स करके दे देते हैं आपको। कई बार ग्रुप थ्योरी में ग्रुप ऑफ फंक्शंस पूछ लिए तो सब गड़बड़ा जाता है, बच्चे ने अगर ढंग से नहीं पढ़ा तो। इंटीग्रल कैलकुलस में तो भाई रिमान इंटीग्रल की अगर मैं बात करूँ तो ऐसा मिक्सअप होके आता है कि आपको समझ में भी नहीं आएगा कि कैसे क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे। इतना ज़्यादा हाई क्लास आपको समझ की ज़रूरत है, इतना ज़्यादा डीप में जाके आपको पढ़ना पड़ेगा। So these were the things. Again सबसे ज़्यादा टाइम इस पे दीजिए। अगर आपने रियल एनालिसिस पे ज़्यादा टाइम दिया, फोकस के साथ काम किया, तो बेटा लाइफ में भी आपकी थिंकिंग बहुत बेहतर हो जाएगी। ये सारे सब्जेक्ट्स की समझ और आगे जो सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे उनकी समझ भी बहुत अच्छे से डेवलप हो जाएगी। ये सारा दरमदार रियल एनालिसिस के ऊपर है, उसी के, उसी के कंधों पे है सब कुछ।
रियल एनालिसिस, ओके। अब रियल एनालिसिस में मोटा मोटा बेटा सीक्वेंस है, सीरीज है, लिमिट कॉन्टिन्यूटी डेरिवेबिलिटी वन वेरिएबल का है, लिमिट कॉन्टिन्यूटी डेरिवेबिलिटी टू वेरिएबल का है। लोग अलग करके रखते हैं, हम साथ में रखते हैं, इतना बड़ा टॉपिक है। टू वेरिएबल का भी इसी में आएगा और रीमान इंटीग्रेशन वाला टॉपिक भी इसमें आएगा। अच्छा, अब बच-, अब बच्चा कहेगा सर इसमें रीमान इंटीग्रेशन है तो इसमें क्या है? देखिए ये आप रियल एनालिसिस को और इंटीग्रल कैलकुलस को क्यों सेपरेट समझ रहे हैं? कि समझिए ना, इंटीग्रल कैलकुलस इंटीग्रेशन वो भी तो एनालिसिस ही एक तरह से, समझ रहे हैं? हाँ जी। So these are the things. उसके बाद लीनियर अलजेब्रा बड़ा प्यारा है, इसमें दो चीज़ें हैं, वेक्टर स्पेस है और मैट्रिसेस, जैसे मैंने बताया था, वो तो जब पढ़ेंगे जब आपको समझ में आएगा। दोनों चीज़ें ऐसे यूँ करके जाती हैं, फिर आगे जाके मिल जाती हैं। ग्रुप थ्योरी बहुत प्यारा है, उसके लिए भी हो गया। आ, अगर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, देखने में लग रहा है बेटा ये दोनों जो हैं ये आ, क्या बोलें, न्यूमेरिकल पेपर्स हैं और ये तीनों थ्योरेटिकल पेपर्स हैं। ये इस तरह का जो नॉनसेंस है ना खूब घूम रहा है मार्केट में। अरे भाई सब कुछ, सब कुछ ही ना, आप इनको क्यों सेपरेट करते हैं कि न्यूमेरिकल और थ्योरेटिकल काहे सेपरेट करते हैं? ये, ये जो एंट्रेंस एग्जाम है इसमें कोई प्रूफ थोड़ा ना लिखना है, सब कुछ न्यूमेरिकल है और कुछ समय के बाद पता लगेगा सब कुछ थ्योरेटिकल है। तो can you believe differential equation में रियल एनालिसिस आ रहा है? Can you believe? बस कुछ बच्चा तो इसी यही बात सुन के डिप्रेशन में चला जाएगा, क्योंकि रियल एनालिसिस से प्यार करने वाला तो कोई है नहीं। जैसे ही मैंने बोला कि डिफरेंशियल इक्वेशन में रियल एनालिसिस आ रहा है तो बच्चे का डिप्रेशन शुरू। अरे भैया सब कुछ न्यूमेरिकल है और सब कुछ थ्योरेटिकल है, सच कह रहा हूँ। अब उस तरीके से खूबसूरती के साथ पढ़िए तो सही, कभी आपने पढ़ा ही नहीं ढंग से, इसलिए तो एनालिसिस से प्यार नहीं करते, तो बाकी सबसे क्या प्यार करोगे? तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिएगा। बट आप इतने बड़े एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक चीज़ और सुन लीजिए, खाली इन दोनों पे खड़े होके आगे बढ़ने वाले हैं बाद में जाके परेशान होते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स यहीं नहीं खत्म हो रहा है, आगे जाके रिंग थ्योरी है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, सही सुना, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, रियल एनालिसिस के पिताजी, रिमान इंटीग्रेशन के भी आगे यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस है, फिर मीट्रिक स्पेसेस है, आप परेशान हो जाएंगे। टोपोलॉजी, बाय गॉड टोपोलॉजी है, measure and integration, so many things. बेटा इस पे कमांड करो, जिंदगी बहुत स्मूथ, बहुत आसान हो जाएगी। प्रैक्टिकली कह रहा हूँ, रियल लाइफ में भी आपको काम, मतलब समझ बढ़ेगी आपकी तो काम हो जाएगा। समझ, जो समझदार होता है उसका तो काम होता ही है, आपका भी हो जाएगा। बात समझ में आई? तो ये मैंने आपको बुक्स भी बता दिए हैं, मैंने आप सबको वेटेज भी बता दिया है। ये वीडियो अभी क्योंकि नेक्स्ट टाइम या जब भी, भी आप एग्जाम देंगे उसके पहले एक दो बार देख लीजिएगा और अपना माइंड मेकअप कर लीजिए कि सर ने ऐसे ऐसे बताया था कि भाई ये इसमें इतना समय देना है या इसमें इतना वेटेज है तो समय तो हमें देना ही पड़ेगा। हाँ इसमें टाइम लगता है, टाइम तो सब में ही लगता है। कोई आप सोचो कि इंटीग्रल कैलकुलस तुरंत हो जाएगा, डिफरेंशियल तुरंत हो जाएगा, कभी नहीं होने वाला। डबल इंटीग्रेशन, सिंगल इंटीग्रल नहीं है, डबल इंटीग्रेशन, फिर ट्रिपल इंटीग्रेशन, दिमाग खराब करके रख देगा। ऐसा क्या है सर? अरे क्वेश्चन ही नहीं होंगे भाई तुमसे।
टू वेरिएबल का तो हो फिर भी हो जाता है, थ्री वेरिएबल में तो बच्चे से डायग्राम ही नहीं बनता। मैं इसको इसको लेके डिमोरलाइज होने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ा समझदारी से काम कीजिए बेटा, समझदारी से, ठीक है। किसी के ये इनमें से किसी किसी चीज़ के बारे में कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, हमसे कुछ पूछना है आप लोगों को, तो बेटा उसमें लिंक दिया होगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ बात कर सकते हैं, फ़ोन नंबर वगैरह भी दिया हुआ है, ये सब आपके बेनिफिट के लिए ही है। चलिए, thank you very much, thank you.